हलो गाइज यह वेलकम टू जस्ट फुटबॉल टॉक्स भाई आज की वीडियो बहुत ज्यादा स्पेशल है भाई क्योंकि कल के मैच में देखना तो क्या था क्या देखना था हनसी फ्लिक बॉल इस लुकिंग ब्राइड भाई कल के मैच में क्या देखना था बार्सा मुझे मुझे बार्सा नहीं देखना थी मुझे बार्सा के प्लेयर्स दिन देखना थी मुझे ऐस फुटबॉल फान देखना था हनसी फ्लिक करना क्या चाहता है इस तीम के साथ हनसी फ्लिक करवाना क्या चाहता है जब बार्सा अभी इतने अपने डाउन पर है हनसी फ्लिक क्या क सकता है इस team के साथ क्या impact था कलके match तो बहुत चीजे दिखाए अब से पहली चीज बात करते हैं पहले हैं हनसी फ्लिक के बात करता हूं फिर आतो प्लेर्स पे हनसी फ्लिक सबसे पहली चीज प्रिसिंग दिखी प्रॉपर कॉडिनेटेट प्रिसिंग दिखी अटाक किया तो पूरी टीम ने डिफेंस किया अज़ट टीम जो चीज मुझे देखनी इस एक एक प्लेयर को यह तो बार्सा की मी टीम थी एक-एक प्लेयर को अपना रोल पता था मेरा क्या रोल है मेरा कोच हंसी फ्लिक मुझसे क्या चाहता है बहुत थी जादा डारेक्ट गेम दिखी डा dangerous counters निकाल रही थी भाई कई बार्सा नहीं करके दिखाया जन्रेटिंग इंगर इंगर्स काउंटर बार्सा से देखने को नहीं मिलती थी look at this goal भाई मैं आपको यह goal दिखाता हूं directness दिखाता हूं आप यह goal दिखाता हूं आप यह goal देखो भाई this man he was too good he was ready भाई जैसे ही goal चड़ा था अपने कसाडो कसाडो पर विक्टर वाउस रेडी उसको पदा था opportunity बन गई है and goal from defense to attack 3-4 touches में goal निकाला 3-4 touches में भाई खोल दिया पूरी pitch खोल दिया पूरी pitch इनाब दिया पूरी Karyal था, Grealish था, Cowarsis था, Harland था, 5 starters लेड था उस team के साथ बाटिको यह हर एक coach का ने अपना ऐडिया हो तो Carlo Insilotti का अपना ऐडिया पना ऐडिया पना ऐडिया Klopp का अपना ऐडिया भाई, Hansi Flick ने कल यह चीज़े दिखाई कलके माच में जो देख रहा था वो चीज़े दिखी अगेंस मैंचेस्टे सिटी एक चीज़ क्लियर हो गई है भाई हंसी फ्लिक ओल्वेज वांथ है अपनी टीम को देखना चाहता है तो लुक फोवड हमेशा है जाओ तो आगे के लिए खेलो भाई and play attacking football बार्सा का प्रेस ब जब डिफेंस कर रही थी अपना बार्सा तो आज टीम डिफेंस कर रही थी यह चीज बहुत तगड़ी चीज दिखी भाई यह बार्सा की बी टीम थी और बहुत इंट्रस्टिंग बहुत तगड़ी साइंस दिखे भाई and काफी फ्लुइड देखा बिल्डप प्ले Hansi Flick भाई always wants his team to look forward and play attacking football अब मज़ा आएगा अब मज़ा आएगा बार्सा को देखने में Hansi Flick के अंडर भाई बहुत जादा मज़ा आने वाला as a football fan as a रियामट fan देखो भाई देखो सुनो सुनो Hansi Flick के दो तीन चीजें बहुत इंटरस्टिंग दिखी और तगड़ी भाई एक तो अपनी टीम को attacking football खिलाना चाहता है जो चीजे दिखी जो चीजे उसने बताई भी after this match में आपके सामने रखता हूँ भाई attacking football plus क्या जो लास सीजन नहीं दिख रहा था बार्सा के तरफ से players से भाई जब भी city पीछे से game चलाने की कोशिश करते, build-up करने की कोशिश करते भाई proper coordinated pressing दिखी and साथ ही साथ continuous continuous physical actions दिखे भाई जिसकी वजह से that allowed them to dominate many aspects of the match. overall बोलू तो भाई, last season से अगर मैं compare करूं जो first impression impression दिखा under hansi flick, Barcelona जो दिखी under hansi flick, क्या दिखा भाई, last season से compare करूं एक faster Barcelona दिखी, faster Barcelona with more direct football, और ये चीज flick खुद बोल रहा है, hansi flick खुद बोल रहा है, mere wingers को goal निकालना पड़ेगा, this is very important for me, अगर भाई दिखो, so if they have a chance to score a goal directly, let them do it भाई, पीछे नहीं जाना, don't go back भाई, सोचो मत जादा, second thoughts दिमाग में नहीं आने चाहिए, अगर तुमारे पाद चांस है, घुच जाओ, this is very important for me, और ये चीज़ पेप ने भी बोली है, भाई, I really liked भाई, this जो बार्सा दिखी under hansi flick, wingers, wingers की तरह खेल रहे थे, white थे, space को exploit कर रहे थे, midfielders चड़के खेल रहे थे, fullbacks अटाक कर रहे थे, जब जहाँ space मिल रही थी, दिख रही थी, अब थोड़ा भाई, players पे आते हैं, भाई, कल के माच में, जो जिनोंने मुझे बहुत ज़दा, impress किया, पहले तो भाई, Pablo Tore, he was too good, भाई, कल के माच में, बाई, यह जो double pivot दिखा, यह काफी impressive दिखा, भाई, I hope मैं सही नाम प्रोनाउंस कर रहा हूँ, भाई, बर्नाल और का साडो का यह double pivot दिखा, भाई, यह काफी impressive लगे भाई, यह दोनों बने मुझे को, and सबसे important, पाव विक्टर, he was too good, कल के माच में, he was too good, भाई, पाव वि कर देता है, ठीक है, फाल्तु के टर्न्स नहीं है, फाल्तु के बहुत जादा होल्ड नहीं करता है, जो लवा से आपको बहुत जादा देखने को मिलती होगी कहिना की बार्सलोना फांस, वोर्क रिट अच्छा खासा दिखा मुझे इस प्लेयर का, and always, he was always looking to exploit the space, एक चीज जरूर बोलूगा भाई, यहाँ पर क्योंकि Lewandowski को यहाँ पर mention करना जरूरी है कल के माच में, लेवंडॉस्की भाई दिखो इस बहुत बड़ा सीजन, यह तो पहला माच था, प्री सीजन का friendly माच था बट लेवंडॉस्की को ध्यान में रखते हुए, जो कल के माच में दि जलीलिटली गॉन, और यह चीज़ भाई मेरे लिए लिए अजा फुटबाल लोट भाई, भाई बहुत बड़ा एक वरिंग साइन है, अगर मेरा नंबर रहां, फुट भाई हर् पहुत बड़ा सीजन है, थो मेरे सबसे बहुत बड़ा वरिंग पॉंट हो सकता है, तो मेरे completely different भाई, look at this composure, मेरे भाई, look at this composure, calmness of 16 years old Tony Fernandes, भाई, winning penalty मार रहा है यह for Barcelona, भाई, आप coolness देखो, calmness देखो, आप composure देखो, आप penalty देखो to secure the win for Barca, Lamacia is different, completely different breed यार, एक तरफ 5 starters start कर रहे, Manchester City के दूसरी तरफ सिफ Lamacia, सिफ players, Barca की भी team खेल रही है, और यह Pep ने खुद बोले है, यह Pep ने खुद रखा है, भाई, Barca का जो base है, अगर यह building है, let's say, यह building है, यह building है, यह Barcelona के अगर यह building है, तो यह base है न, यह Lamacia है, भाई, इतनी important है Lamacia कल के match में भी दिखाया, और हर साल दिखाते है, भाई, कितना important है Lamacia for Barcelona, और किस लेवल के players, किस लेवल की quality हैं के पास, भाई, that's all for this video, भाई, आप अपने thoughts, comments section में जरूर रखना, भाई, लेवन डॉस की पर, आपके क्या thoughts, लेवन डॉस की पर, बहुत बड़ा season है, अपन को subscribe करना, बिल्कुल भी मत भूलना, I'll see you very soon, thank you